हेलो प्रेंट्स मैं सुनी पर्षाज सर्मा हूँ और आप सभी का अम्भी वेलोजी कलासिस में स्वागत है आच्छा जो वीडियो है वो मलरिया का आदा जो पार्ट है वो बांकी वो जो बचा हुआ था वो चीज आज का है कल आप लोगों को जो अगले वीडियो में जो आप लोगों पढ़ा चुके थे उसमें मलरिया क्या है फिर उनके जाती के जो परकार वो है वो बता दिये थे फिर वो जो मलरिया में फिर जो है वो कैसे क्या-क्या होता है कैसे हम लोगों में बीमारी उत्पन होता है वो सारा च तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसा है तो इनके शिम्टम्स का बात करेंगे तो सबसे पहले इनका सीम्टम्स का बात करेंगे तो सबसे पहले इनका सीम्टम्स हम पढ़ा रहे हैं मलेडिया मलेडिया का आधा वीडियो कल बना चुके हैं अब अगले वीडियो में जो आप देख सकते जाके तो देखिए तो हम बढ़ा रहा है सिम्टम्स को चलिए हम बात करें लक्षन का इसके लक्षन जो है वह हम बात करें चलिए इसमें जो फिवर भी रहेगा आप को बताएं कि वाऊट लोगों को प्सक्रापी पुरा कपकी होजाएगा आप बहुत विसन गर्मी में वी कमन और इगे फिर भी आपको बहुत ठंड ले बहुत कंपन और ऊखार को और शरीर सद्स॥ इ एक तोकसीन जहाया पती है एक क्रसाईय का और ने पहन के साथ ना पति है। इसमें जो इसका सबसे पहला लग्छान है क्या कमपन के साथ बुखार रही यही सबसे मैन और एक नंबर है मलेरिया का पहचान करने का आप गवाँ घर में जो बुढ़ी प्रोने जो आदमी है वह जो इनको मलेरिया को पहचानते इसी से पहचानता है ना कि वह बता देगा अन्तराल में कम एक निस्सित अंतराल में बुखार भी आगा आप लोग उंकल बतायते कि 24 घंटे का अंतराल यतों फिर वाद दॉट्व के वाड़रे मैं आप को बता हुए थी वही बोले आपको किसने सबस्दकी वह लख्षण क्या है तो बोले कि निस्सित अंतराल में कमपन के साथ बुखार का आना पहला लख्षण दूसरा लक्षान क्या बोले सीर में दर्द कराना अगला पड़न में क्या बोले-क करा क्या बोल रहा है कि ने अगला कुलेंगे आपके जो मौन्सपेसई हैं आपके Nintendo मश्मकर मोशनपेसई उसमें दнов नगे गी मोशनपेसई एवं जोडों में दर्ध आवन मानसपेसी और में डूपने कसे अगना भूख नहीं लगना को आपको अपको फीवर आ जागा ऑगा भूख खतम ह precisamente between आपको भूग क्या होगा वो भूग आपको नहीं लगनेगा। कई बार में बढ़ा हो जागा ठीक है चलिए हमें एक बार आपको फिर से रिपीट कर देते हैं इनका जो लक्षन सिंटम्स हैं सबसे पहला पन बोले कि निशीत अंतराल में जो है कंपन के साथ बुखार काना दूसरा पन बोले कि सीर में धर्द कराना अगला पन में क्या बोले आपको थे अपको जो हैं इन. जो लक्षन हवे ह्न आप लोगों को बता दिय करेंगे इन. इन. पिर्घ्र भाकरेंगे इन करेंगे सारी प्रिमेंशन निए इन्हाइट रूसमीशन करेंगे इनका जो ट्रांस्मीशन है है । तुर निना जो संचरन इनका जो संचरन होता यह एक ब्यक्ति से दूसरे ब्यक्ति में जो फैलाने का काम करता है वह मादा एनोफीलिज मच रहे वो है मादा ऐनुफी मिटइना उस लिएन उस्केवच के छुटया है इनका जो संचरण करता हुए इनका जो डांस्मिशन का इनका करता है इसमें आपको बता दें अगर एक बेप्थि अगरी एक डेवीक्षा तो आपको बता दे हैं वहीं बोले हैं इसलिए इनका लक्षा जो है वह क्या बोले आपको कि मादा एनिफ्लीज मचर के करते हैं यह ढपती हैं आपको हम इंक चाहरं धा it जिसको आफ लोग क़ते हैं रोक थांग सोब डेए और आप लोगम को हमेशा इस बात को बोलते रहते हैं कि आप लोग केबल अपने कौपी में न उतारें आपको जो हम बोल रहें वो से अपने लाइप में अपने जीवन में भी उतारें आपको बार बार इंट बात बोलते हैं कि केबल कौपी में उतारने से कोई फैदा नहीं होगा आपको बो प्योंग को समझ पाएंगे bहुत ज़रूरी है ना बहुत जरूरी है को क्योंकि यह झो आप लोग पड़ रहे जो हैं क्योंकि छेंगे without होने होने का है उस सबको खत्मिंगे जमने से रोकना चागी फालपञत का बुले है घर के आसपास पानी को होंने से रोकना है थृक Hallo World पैलिफे का भूले है वूंत पानी है उनको क्या करेंगे घमनने के नह sounding होंको में और हटा देंगे वहुंदd जया कि आई सपास पानी को शमने से रोकना आई ठीक है तूसरा छी आज़ पास समय समय पर DOC का क्थिघ का च्रण करना डिटिति का पुरा ना बताते कि लूरो-demós-ठाइब ऩफिर से बोलते है लोगों को बता रहे हैं बहुत ही जरूरी चीज़ है हम बात करें कुन है इनका जो हम बोल रहे हैं आप बोल रहे हैं इनका कुन है हम बात करें कुनाइन का कुनाइन जो है एक रशानिक पदार्थ है यह कुनाइन जो है एक पौधा है जिसका नम है सिंगोना सिंगोना नमका इत पौधा है इस पौधे के जो च्छाल होते हैं उस च्छाल में एक रशानिक पदार्थ होते हैं जिसका नम है कुनाइन और यह कुनाइन जो है हम लोगों के सरीर में जो किसी भी आवस्था में, हमारे सेरे में किसी भी आवस्था में प्लाजमोडियम रहता है, प्लाजमोडियम को नश्ट कर देता है, उनके बीर्दी को रोग देते हैं, और वह प्लाजमोडियम खत्म हो जाता है, और हम मलेगिया से छुटकारा पा लेते हैं, हम बोले क्या, क ये कुनेन एक रशानिक पदार्थ है, और उस तरह से अप रोग ँथिक्स हिole कुनेन के च्छाल को पीस के जब क्या गता है, हमारे सरी में पहुच कर जो है वह बलड में मिलने के बाद जो है वह हमारे सरी में जो प्लादमोडियम है उनको नश्ट कर देते हैं उनके बीर्थी को रोग देता है ठीक है चलिए तो हम आपको बता दे कि इस पुनेल से जो बहुत सारे दवाही जो है हमारे मार्केट में बन ठीक है दूसरा फ्लोरो कुई है तीसरा पेंटा कुई है अच्छी जो दबाई जो आपको बले पेंटा पेंटा जो अच्छी तादमी उनको यह दबाई ले रहे नहीं चाहिए और अच्छी बहुत है ठीक है लेकिन आप लोगों बता दें कि मलेरिया में जो टाइप होता है उनमें आप लोगों बताएते हैं कि इनकी जो इस पीसिल अगले वीडियो में बता चुके है इसलिए जब आप लोगों को कब कपी के साथ बुखार का जब लक्षा निखाई दे तो जल से जल डॉक्टर का समपर करना चाहिए जल से दर डॉक्टर से मिलना चाहिए ठीक है ठीक है चलिए तो आप लोगों हम जो इंका प्रिवेंट् सब्सक्राइब करेंगे जी से क्या होगा आपको मैचर नहीं काटेगा और मलादिया होने साथ में बचेंगे ठीक है धन्यवाद